तो हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी? मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप एंड स्वागत करता हूं Pradeep Giri 11th 12th academy पे। सो गाइस, आज जो मैं बातें करने वाला हूं, मेरे 12th के जितने भी स्टूडेंट जितना मुझे राहुल सर को फॉलो करते हैं, प्लीज़ जो चीज़ें मैं बताऊंगा आगे आने वाले दिनों में इसको जरूर फॉलो करना और सेमेस्टर एग्जाम में तो बिल्कुल फॉलो करना, क्योंकि हो सकता है अभी आप में से कुछ लोगों को ये मेरी बातें ऐसी ही लगे, बट गाइस कुछ दिनों के बाद जैसे आपका सेमेस्टर एग्जाम खत्म हो जाएगा और आपका बोर्ड एग्जाम नज़दीक आएगा तो उस समय आपको मेरी याद जरूर आएगी कि प्रदीप सर ने ये बात बोली थी, अगर मैं इसको आज फॉलो कर लिया होता तो ये जो मुझे आज फील हो रहा है वो फील बिल्कुल नहीं होता गाइस। तो मैं रिक्वेस्ट है बड़े भाई एंड दोस्त के नाते जो बताऊंगा प्लीज़ उसको फॉलो जरूर करना है। एंड नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार एंड सपोर्ट जरूर दिखाना। एंड गाइस आज से अपना लाइव सेशन स्टार्ट होने जा रहा है गाइस, Pradeep Giri update इस चैनल पे, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। मैं चाहूंगा वहां पहुंच के, आज पहला ही राहुल सर का लेक्चर है, इसके बाद मेरा लेक्चर है, मतलब कंटिन्यू टाइम टेबल ऑलरेडी मैंने कम्युनिटी पे भी डाल दिया है, ऑलरेडी अपलोड कर दिया गया है, हर ग्रुप में हर जगह सब जगह तक पहुंचा पहुंचा दो। देखो 20 डेज का मैंने लाइव सेशन स्टार्ट किया है, बट अगर आप लोगों का रिस्पॉन्स और प्यार मिला तो गाइस वो कंटिन्यू जारी रहेगा। आप चाहोगे एक दिन चलेगा, दो दिन चलेगा, तीन दिन, सब आपके रिएक्शन पे ही हम एक्शन करेंगे गाइस। मैं चाहूंगा हर जगह फैला देना एंड हर टीचर को अपना प्यार एंड सपोर्ट जरूर देना कि ये सीरीज कंटिन्यू जारी रहे, क्योंकि आप सभी को पता लास्ट में हमारा पंच का बादशाह भी आएगा और जब पंच का बादशाह है तो आपकी तैयारी और नेक्स्ट लेवल की हो चुकी रहेगी। और बीच में हमारे ऐप पे हम क्रैश कोर्स भी लॉन्च करने वाले हैं, तो अपने बच्चे हर जगह फोड़ेंगे, कोई टेंशन नहीं है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सेमेस्टर एग्जाम की बातें कुछ बताऊंगा। देखो गाइस, आप सभी पहले ये मुझे लिख के बता दो कि आपका सेमेस्टर एग्जाम स्टार्ट हो चुका है कि होने वाला है, कितने चैप्टर दे रहे हैं। जनरली अगर मैं बात करूं तो 8 से 9 चैप्टर तो आपके एग्जाम में जरूर आएंगे, कम से मतलब minimum 8 chapter, maximum 9 to 10 chapter भी कहीं कहीं दिए जा रहे हैं। तो आपके कॉलेजेस के अंदर हर सब्जेक्ट में कितने चैप्टर हैं प्लीज कमेंट में लिख के मुझे बताना। तो देखो इस यहाँ बच्चे गड़बड़ क्या करेंगे, अब सेमेस्टर एग्जाम नजदीक है, सेमेस्टर एग्जाम नजदीक है तो उनके दिमाग में अननेसेसरी प्रेशर फटाक से आ जाएगा, और जैसे ही प्रेशर आ गया और इस प्रेशर को जिसने प्रॉपर तरीके से हैंडल किया वो तो निखर, उसका मतलब वो अच्छी तरीके से निखरेगा, पर अगर जिसने इस प्रेशर को प्रॉपर तरीके से हैंडल नहीं किया तो भाई इसके साइड इफेक्ट भी बहुत ज़्यादा हैं और इसका रिजल्ट आगे जाके आपको फील होगा कि उस समय मैंने गलती बहुत बड़ी कर दी। देखो गाइस, अगर आपको टोटल मिला के 9 या 10 चैप्टर आ रहे हैं और आप कौन से लेवल पे हो, सबसे पहले अपने लेवल को चेक करना पड़ेगा कि आपका एक चैप्टर बहुत अच्छी तरीके से हुआ है कि दो चैप्टर बहुत अच्छी तरीके से हुआ है कि चार चैप्टर बहुत अच्छी तरीके से हुआ है, न्यूमेरिकल्स बहुत अच्छी तरीके से, डेरिवेशन बहुत अच्छी तरीके क्या हुआ है। और ये खुद आप, आपसे ज़्यादा अच्छा आपको कोई नहीं जानता, तो आपको खुद को एनालाइज करना पड़ेगा कि फिजिक्स का कितना हुआ है, केमिस्ट्री का कितना हुआ है, मैथ का कितना हुआ, बायो का कितना हुआ है, ये खुद को एनालाइज करना पड़ेगा। और जैसे ही आपने एनालाइज कर लिया, मान लो आपके बस एक चैप्टर हुआ है, जैसे एग्जाम एकदम मिनिमम मैं पकड़ के चलता हूँ, या तो जीरो समझ लो आपको कुछ भी नहीं हुआ है। तो गाइज अगर आपके एग्जाम में टाइम है दो दिन तीन दिन और आप तैयारी करना स्टार्ट करते हो एग्जाम के लिए, तो अगर मान लो दस चैप्टर है तो सिंपल सी बात है आप बहुत ज़्यादा तो कर नहीं पाओगे। तो आप जो भी चैप्टर कर रहे हैं, अगर दो कर रहे हैं या तीन चैप्टर कर रहे हैं, मान लो मिनिमम थ्री चैप्टर भी कर रहे हो, तो थ्री चैप्टर में एक चीज याद रखना, जो टीचर जो चीजें वहां दे रही कि भाई ये ये कर लो, ये आपको एग्जाम में दिखाई देगा, ऐसा गड़बड़ बिल्कुल मत करना। अगर आप दस में से तीन चैप्टर कर रहे हो, क्योंकि एग्जाम अराउंड बारह से पंद्रह दिन आपका एग्जाम चलने वाला ही है, और ये बारह से पंद्रह दिन आपका इस तरह से चला जाएगा कि आपको लगेगा कि इसका आपने यूज नहीं किया, क्योंकि ऑलरेडी आपके पास टाइम बहुत कम है। तो गाइस आपको क्या करना चाहिए, दस में से जो तीन चैप्टर कर रहे हो वो तीन चैप्टर पूरी तरह से करो, पूरी तरह से करो, पूरी तरह से करो कि जैसे ही ये सेमेस्टर एग्जाम आपका खत्म हो तो आपको फील हो, आपको फील हो कि एटलीस्ट मेरा तीन चैप्टर तो हुआ था, वो टाइम जो बीच का था उसको मैंने, उसको मैंने प्रॉपर तरीके से यूज किया, खराब यूज नहीं किया। नहीं तो पता चला सेमेस्टर एग्जाम जैसे ही खत्म हुआ और आप फिर से आप बोर्ड एग्जाम की तैयारी करने बैठे तो आपको उस समय लग रहा है यार मेरा तो कुछ भी नहीं हुआ, मैंने तो दो क्वेश्चन इसमें से किया, दो क्वेश्चन उसमें से किया, दो क्वेश्चन उसमें से किया, और इसके कारण आपको ऐसा फील होगा कि मेरा कुछ भी नहीं हुआ है और टेंशन और स्ट्रेस बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। इसीलिए गाइस अगर आप दस में से तीन चैप्टर कर रहे हो, चार चैप्टर कर रहे हो और जो भी कर रहे हो उसको पूरी तरह से बहुत अच्छी तरीके से करो। जैसे सेमेस्टर एग्जाम खत्म होता है तो अगर आपके चार चैप्टर, चार ही चैप्टर हुए तो बाकी तीन चैप्टर, चैप्टर और कंप्लीट करने का ट्राई करो। अगर सिक्सटीन में से आपने दस ग्यारह चैप्टर अच्छी तरीके से कर लिया गाइस, बाकी तो सब वैसे भी हो जाएगा, मैं राहुल सर आपके साथ है। बट अभी बता रहा हूँ प्रॉपर प्लानिंग एंड प्रॉप मतलब हर प्लानिंग वाइज जाना है कि आपको कैसे क्या करना है। अगर आपका अभी अच्छी तरीके से नहीं हुआ है गाइस, समझ में आ रहा है, गड़बड़ कुछ भी नहीं करना है और आपको सब कुछ बोर्ड रूल के अकॉर्डिंग करना है कि डेरिवेशन कैसे करना रहता है बोर्ड रूल के अकॉर्डिंग, हमें डेरिवेशन का जो डायग्राम होता है वो कैसे ड्रॉ करना है, हमें स्टार्टिंग कैसे करना है, हमारा इक्वेशन कैसा होता है। इसीलिए बहुत सारे बच्चे बहुत बहुत रट्टा मारते हैं, बहुत प्रैक्टिस करते हैं, पर उनके मार्क्स नहीं आ पाते, क्योंकि जो पेपर लिखते हैं तो जिस वाइज पेपर लिखना उस वाइज वो पेपर नहीं लिखते गाइस। तो ये जो आपका सेमेस्टर एग्जाम है इसको समझ लो आपका प्रैक्टिस पेपर चल रहा है और इस प्रैक्टिस पेपर में वो सभी चीजें अप्लाई करो जिससे आपका बोर्ड एग्जाम में हेल्प हो। अब बोलोगे सर अगर ऐसा करने जाएंगे तो मार्क्स बहुत कम आ जाएगा। अब देखो गाइस, अगर आप चाहोगे टीचर ने चार क्वेश्चन दे दे वही कर लेता हूँ, मार्क्स बहुत ज्यादा आ जाएगा, वो मार्क्स लेके क्या करोगे, कुछ नहीं होने वाला, इसका कोई मार्क्स ऐड वैड कहीं कुछ नहीं होता, समझ आता। तो जल्दबाजी के चक्कर में बिल्कुल नहीं जाना है। इवन तो मैं बोल रहा हूँ आगे भी नहीं, हाँ बट ये नहीं कि मतलब कि प्रदीप सर ने बोल दिया तो बिल्कुल रिलैक्स बिल्कुल मजा नहीं। ये जो दिन आपके लिए बच रहा है इसमें जो भी चैप्टर करो बहुत अच्छी तरीके से करो कि आगे आप जब पढ़ना स्टार्ट करो तो आप इससे मोटिवेट हो कि आई मेरा तो इतना हो चुका है, बस मुझे इतना ही करना है। तो देखो आपका मोटिवेशन नेक्स्ट लेवल का बढ़ेगा, ना कि वो जल्दबाजी के चक्कर में न यहाँ के न वहां के। तो मेरे ख्याल से जो बातें मैंने बताई उसको जरूर फॉलो करोगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys, जय हिंद एंड जय महाराष्ट्र दोस्तों।